Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करते हो स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव और हील कर रहे होंगे। Viewers, आज मैं करने जा रही हूँ आपके लिए एक और न्यू रीडिंग देखेंगे हम आपके पार्टनर की, आपके पर्सन की, जिस भी व्यक्ति को लेकर आप रीडिंग देख रहे हैं, उनके मन में आपको लेके क्या चल रहा है, ठीक है। वो आपसे दूर, आपके लिए, आपके इस रिश्ते के लिए क्या एहसास अपने दिल में रखते हैं, क्या सोचते हैं, चलिए देखते हैं। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सभी राशियों के लिए, सभी व्यक्तियों के लिए, किसी भी जाति का, किसी भी धर्म का, किसी भी एज का व्यक्ति हो सकता है, ठीक है। तो जो भी बातें Viewers इस रीडिंग की आपसे रेजोनेट हो वो रखें, क्योंकि हम ये कलेक्टिव एनर्जीज को लेकर रीडिंग कर रहे हैं। हो सकता है हर एक बात हर एक से रेजोनेट ना हो, तो जो आपसे मैच करे वो रखिएगा, बाकी को इग्नोर कर दीजिएगा। रीडिंग से अगर आपको क्लैरिटी मिले तो please like share and subscribe जरूर करिएगा। आप अपने पर्सन के बारे में सोचिए, उनका नाम मन ही मन दोहराइए ताकि हम उनके एनर्जी से कनेक्ट हो सकें। और चलिए देखते हैं जिस व्यक्ति के बारे में आप सोच रहे हो वो व्यक्ति आपके लिए क्या सोच रहा है। चाहे आप किसी भी फीलिंग से सोच रहे हो, चाहे गुस्से से, चाहे प्यार से, चाहे नॉर्मल, ठीक है। चलिए देखते हैं वो आपके लिए क्या सोच रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं, मेरे व्यूअर जिस व्यक्ति को लेकर रीडिंग देख रहे हैं उनके मन में मेरे Viewers को लेकर क्या चल रहा है, उनके Late Night thought क्या है। सो फर्स्ट कार्ड Viewers हमारे पास आता है sundress, number forty two, number forty one, ठीक है, number thirty, we have thirteen, number thirty six, okay. Thirty six वाला कार्ड आपको दिख नहीं रहा तो मैं यहाँ रख देती हूँ। Number twenty and the last card we have number seventeen. Bottom से थर्टी वन की एनर्जी आ रही है, ठीक है। ओके Viewers, तो देखो यहाँ पे ना बहुत सारे मैसेजेस हैं, जिससे जो रेजोनेट हो आप वो रखिएगा, ठीक है। सबसे पहले Viewers मैं यहाँ पर आपके कनेक्शन में ना जो एनर्जी फील कर पा रही हूँ वो है आ, कहीं ना कहीं ऑनेस्टी, ठीक है। यहाँ पे मैं इस व्यक्ति का एक, जैसे कह सकते हैं कि एक एडमिट करना, चीज़ों को स्वीकार करना, वो सबसे पहले थॉट आया है। अभी स्वीकार करना है क्या? स्वीकार करना है Viewers कि कहीं ना कहीं कि एक गलती होती है, वो गलती है किसी की तरफ आकर्षण की, किसी की तरफ झुकाव की। ये कुछ लोगों से बात हो सकता है, ये फर्स्ट एनर्जी आई है ये रेजोनेट करे। अब इसमें क्यों है कि इसमें कहते ना, अगर आप सही तो सब सही, अगर आप सही नहीं तो सब कुछ भी सही नहीं।
तो यहाँ पे व्यूअर्स मैं इस व्यक्ति को देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं आपके पर्सन जो है वो एक गलती तो कर बैठे, वो इस कनेक्शन में जो लॉयल्टी होनी चाहिए थी, जो ऑनेस्टी होनी चाहिए थी। देखो इंसान खुद से झूठ बोल नहीं बोल सकता, दुनिया से झूठ बोल सकता है। आज आपके पर्सन ने व्यूअर्स हो सकता है कि आपसे ये बात कभी भी एक्सेप्ट ना की हो कि हाँ उनसे कोई गलती हुई, दैट्स वाई ये कनेक्शन बिखरा। लेकिन आज आपके पर्सन खुद से एक्सेप्ट करते हुए नजर आ रहे हैं कि यार गलती तो हुई थी, एक्सेप्ट नहीं कर पाना वो अलग मैटर करता है, लेकिन इसी की वजह से ये कहीं ना कहीं ना कहीं कनेक्शन ख़राब हुआ। ठीक है, एक ये, ये फर्स्ट थॉट है। कुछ लोगों के लिए व्यूअर्स एक और एनर्जी जो यहाँ पे नज़र आ रही है कि आप लोगों के बीच में जो सेपरेशन है, डिजास्टर है, वो किसी वजह से फोर्सफुली हुआ है जो कि कोई नहीं चाहता था। मैं ये यहाँ पे ये कहूँगी ना तो ये पर्सन आपसे सेपरेशन चाहते थे, ना ही आप इनसे सेपरेशन चाहते थे, बट सर्कमटेंसेस कुछ ऐसे बने जहाँ पे सेपरेशन हुआ। यहाँ पे कह सकते हैं ना तुम बेवफा थे ना हम बेवफा थे, मगर हम वफा कर ना सके, हमको मिली उसकी सज़ा जो हम खता कर ना सके। तो ये उन लोगों के लिए व्यूअर्स मैसेज आया जहाँ पर आप लोग जानते हैं कि आपका पर्सन आपके लिए मतलब प्यार में था, आपके, आपके लिए प्यार वो लेके चल रहा था ऑनेस्टी के साथ में। आप, आपने भी उनको उतना ही प्यार किया, उतनी शिद्दत से प्यार किया जितना शिद्दत से आपके पर्सन ने आपको किया है। यहाँ पे व्यूअर्स एक ट्रोमा नज़र आता है, जिस ट्रोमे से आपके पर्सन राइट नाउ कहीं ना कहीं देखो हील तो नहीं कर पाए ये अपने आप को, आपको भुला पाना इतना आसान तो है नहीं। They again think about you, लेकिन कहीं ना कहीं ये व्यक्ति इस चीज़ को जैसे एक्सेप्टेंस में लेके आ रहे हैं या आ रहा है, और आपने भी चीज़ों को स्वीकार तो किया ही है कि हाँ यही प्रॉब्लम थी, अगर ये प्रॉब्लम ना होती तो हम दोनों साथ में होते, ठीक है, वो पर्सन मेरा होता, वो मेरे लिए आज भी रोता है या रोती है, ये आप भी जानते हो। ये व्यक्ति बस देखो आपको मैं ये नहीं कहूँगी आपके दर्द से निकलने के लिए, आपको भुलाने के लिए नहीं, आपके दर्द से निकलने के लिए किसी नए दोस्त की तरफ या किसी नए पर्सन की तरफ, कुछ लोगों से नए कनेक्ट होते हुए इस तरह की एनर्जीज में मुझे नज़र आ रहे हैं, जहाँ पर ये जस्ट और जस्ट थोड़ी देर के लिए जैसे कि अपने माइंड को डाइवर्ट करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, पर उनका डाइवर्ट जो है माइंड वो हो नहीं पा रहा। मैं यहाँ पे आपकी भी एनर्जी देख रही हूँ जो इस व्यक्ति को फील हो रही है कि यार देखो दर्द तो इस व्यक्ति ने भी बहुत सहा है, आपके पर्सन कह रहे हैं यार दर्द तो उसने भी बहुत सहा है और दर्द की पराकाष्ठा को अचीव किया है, लेकिन वो आपके लिए ये कह रहे हैं कि वो ना चाहते हुए भी आपके लिए कुछ, मतलब चाहते हुए भी और जो भी कह लो उनके हाथ में कुछ था ही नहीं कि वो आपके लिए कुछ कर सके। आपके पर्सन ऐसा नहीं है कि आपके लिए कुछ करना नहीं चाहते, वो करना चाहते हैं पर आपके लिए कुछ कर नहीं पा रहे। और आपने देखा कि यार आपने उनसे बोला लेकिन आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं सरेंडर किया इस सिचुएशन को, ऐसा यहाँ पे नज़र आता है। उन्होंने बोला कि यार वो आपको इस दर्द में देख नहीं सकते, लेकिन आपके लिए कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं और इस बात का उन्हें बहुत ज़्यादा खेद है, यहाँ पे ऐसा नज़र आ रहा है।
यहाँ पर आपके पर्सन व्यूअर्स इन चीज़ों को देख पा रहे हैं कि आप कहीं ना कहीं अपने आप को स्ट्रांग बना रहे हो, आप भी स्ट्रांग बना रहे हो, आप भी कहीं ना कहीं ओवरकम करने की कोशिश कर रहे हो या अपने आप पर वर्क कर रहे हो, वर्क तो करते हुए नजर आ रहे हो। आपके पर्सन एक बात और यहाँ पे कह रहे हैं कि अक्सर कहानियाँ या फिर ज़िंदगियाँ वैसी नहीं होती जैसे इंसान सोच के चलता है। पता नहीं कब किसी की लाइफ में कहाँ पे कौन कौन सा टर्निंग पॉइंट आ जाए और कैसे लाइफ एकदम से बदल जाए, कह नहीं सकते। आपके पर्सन यहाँ पर अपनी लाइफ जैसे लाइफ के बारे में सोच रहे हैं कि यार कहाँ से शुरू हुई थी कहानी और कहाँ आगे एंड हुई, और इस तरह से अगर एंड हुई तो यार ऐसा क्यों होना था। तो ये कुछ नज़र आ रहा है। ओवरऑल जो एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे मिल रही है वो एक तरह का आप लोगों के लिए specially from your person side एक तरह का मैनिफेस्टेशन दिखाती है। मैनिफेस्टेशन यहाँ पे ये है कि कहीं ना कहीं दिल की इच्छा है जो ये दिखाती है कि ये व्यक्ति स्टिल वांट यू, कहीं ना कहीं जैसे कि आपसे बात हो जाए या फिर आपको देख ले या फिर आपके साथ में उनकी डेस्टिनी जुड़ जाए या फिर आपको मांगने का जो एक डिवाइन से है वो नज़र आता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं व्यूअर जो यहाँ पे मिलती हैं, ठीक है। ये फर्स्ट एनर्जी इसमें आया है जो इनके दिमाग में चीज़ें चल रही हैं। यहाँ पे मैं जो एक मैंने एक एनर्जी आपको बताई थी कि भाई ये पर्सन जो है किसी नए पर्सन की तरफ जैसे कि अपने आप को ओपन अप कर रहे हैं या किसी नए व्यक्ति की तरफ झुकना झुकाव महसूस कर रहे हैं, करने की कोशिश कर रहे हैं, वो जस्ट और जस्ट व्यूअर्स यहाँ पे ऐसा नज़र आ रहा है कि अपने आप को एक ट्रोमा से बाहर निकालने की कोशिश है, ठीक है। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए इनके व्यक्ति के मन में और क्या चल रहा है, वो इनके लिए और क्या सोच रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें। टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जी गाइज यहाँ पर आई है, जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस की एनर्जी गाइज यहाँ पर आई है, ठीक है। एरीज लियो सैजिटेरियस यानी मेष सिंह धनु राशि, कैंसर स्कॉर्पियो मिथुन तुला कुंभ राशि की एनर्जी है, ठीक है। बॉटम से यहाँ पर डेविल की एनर्जी आती है। यहाँ पे व्यूअर्स मैं देख पा रही हूँ ये जो व्यक्ति है, देखो आपके लिए मैंने अभी जो ओवरऑल एनर्जी बात करी कि आपको ये व्यक्ति पाना चाहता है अभी भी या फिर आपके लिए मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, ऐसा नजर आ रहा है राइट नाउ इस व्यक्ति की जो एनर्जी चल रही है वो ये दोनों एनर्जी एक तरह का एक ऐसा टाइम ड्यूरेशन, एक ऐसा करंट सिचुएशन को रिप्रेजेंट करती है जहाँ पर इंसान अपने आप को एग्जॉस्ट सा महसूस कर रहा है, ठीक है। वो इस रिश्ते के लिए बहुत कुछ करना चाहता है बट हेल्पलेस है, वो कर चाह के भी कुछ कर नहीं पा रहा आपके लिए, ठीक है। ऐसा नज़र आ रहा है ये व्यक्ति यहाँ पे यही दिखाने की कोशिश कर रहा है कि जैसे कि इनके इनके पास में ना तो कोई क्लैरिटी है कि ये सिचुएशन से कैसे बाहर निकले, ठीक है, ना ही इनके पास में इतनी स्ट्रेंथ है कि वो सिचुएशन को अपने अकॉर्डिंग मोल्ड कर सके, मोल्ड मतलब ढाल सके, अपने अकॉर्डिंग चीज़ें कर सके। इनके पास में जैसे कोई लिबर्टी नहीं है या फिर इनका दिमाग जो है वो वैसा काम कर ही नहीं पा रहा जैसा इनको काम करना चाहिए था।
इंसान का विज़न ब्लॉक है, वो फोकस बना नहीं पा रहा है, हैंडल कर नहीं पा रहा है। कहीं ना कहीं सिचुएशन को ये कहूँ कि हैंडल करने की, हैंडल मतलब कि बिखरा हुआ है एक इंसान, वो वो समेटने की कोशिश कर रहा है, अपने आप को बहुत ज़्यादा हेल्पलेस सा महसूस कर रहा है। देख रहे हो यहाँ पर इस व्यक्ति के लिए आगे बढ़ना, चलना भी मुश्किल हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट now viewers इस कनेक्शन में जो भी एक्शन है वो इस व्यक्ति को लेना बहुत डिफिकल्ट पड़ रहा है, क्योंकि ये व्यक्ति राइट now अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हैं। जैसे ये कह रहे हैं ये अकेले पड़ गए और उनके इनके सामने जो सिचुएशन है जिससे इनको डील करना है, that is very very difficult. आपके पर्सन यहाँ पे ये कह रहे हैं यार तुम्हें प्यार कर तो लिया, ठीक है, क्योंकि डेविल की एनर्जी आई है विद हमारे हमारे पास हर्मिट का कार्ड भी है, ये I think आप आपको नज़र आ रहा होगा, ठीक है। तो ये एनर्जी क्या है यहाँ पे क्या बताती है कि व्यक्ति कहीं ना कहीं टाइम बहुत ले रहा है, बहुत टाइम ले रहा है। टाइम ना मतलब यहाँ पे ये नज़र आ रहा है कि वो डिसाइड ही नहीं कर पा रहा, उसका विज़न ही काम नहीं कर रहा, उसकी बुद्धि ही काम नहीं कर रही है कि वो करे तो क्या करे, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मुझे ऐसा नज़र आ रहा है अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है, ब्लॉकिंग सिचुएशन में है इस व्यक्ति की तरफ से, तो ये व्यक्ति अपने आप को किसी बात को लेके कन्विंस नहीं कर पा रहे कि हाँ उनको आपकी तरफ आगे बढ़ना भी है या फिर अगर बढ़ना है, डिसाइड करा है तो कैसे बढ़ना है। तो कोई कोई बहुत ही मेजर कॉम्प्लिकेशंस है यहाँ पे जिसकी वजह से व्यक्ति इस कनेक्शन में आगे चाह के भी नहीं बढ़ पा रहा। वो जितना आगे बढ़ने की कोशिश करता है, जैसे कहते हैं ना दो कदम आगे बढ़ते हैं चार कदम डेस्टिनी पीछे खींच देती है। तो कुछ ऐसे हालात इस व्यक्ति की लाइफ में चल रहे हैं जहाँ पर ये व्यक्ति बस इस कनेक्शन को एक पॉज में लेके चल रहे हैं, ठीक है, एक नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में डाल के चल रहे हैं, क्योंकि क्लैरिटी इस व्यक्ति के पास में नहीं है, इनको पता ही नहीं इनको करना क्या है या फिर कैसे चीज़ से डील करे। यहाँ पे मैंने जो व्यूअर्स आपकी बात करी थी, आप अपने आप को काफ़ी हील कर रहे हो, आप अपने आप को काफ़ी स्ट्रांग बनाने की कोशिश कर रहे हो। आपके पर्सन यहाँ पर आपके लिए भी ऐसा फील कर रहे हैं, उनको ऐसा लगता है कि अगर वो ऐसा ही मतलब लेके चलेंगे तो शायद आपके अंदर काफ़ी अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन आ जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पे नज़र आ रहा है। और देखते हैं और क्या है इस व्यक्ति के मन में। ट्रांसफॉर्मेशन की व्यूअर जो बात मैंने आपके लिए यहाँ पे बोली है उसका एक रीज़न यहाँ पे ये भी है कि मे बी आपने इनको ऐसा बनने के लिए बोला है कि ठीक है आप ऐसा बनो, ऐसा करो कि जैसे कहते हैं ना यार खुद की मदद अगर तुम खुद नहीं करोगे तो तुम्हारी मदद कौन करेगा, ठीक है। जैसे खुद के लिए स्टैंड लो, लेकिन आपके पर्सन कह रहे हैं कि स्टैंड तो तब लूँ ना, या फिर एक्शन तो तब लूँ जब कुछ हो, कुछ उम्मीद हो, या फिर कोई इंसान के अंदर कुछ इतनी स्ट्रांग कुछ विल पावर हो, ठीक है। वो आपके पर्सन राइट now इसी एनर्जी में है। यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी आई है द फोर ऑफ सोर्ड। अब मैंने जो बात करी व्यूअर्स, आपने जो कही थी यहाँ पे कि विल पावर भाई दिखाओ अपनी, अपनी जो तुम चाहते हो, अगर तुम मुझे चाहते हो तो कुछ करो, लेकिन आपके पर्सन ने कहा था करूँ तो तब जब मेरे को कुछ मतलब कुछ उम्मीद हो। तो यहाँ पे व्यूअर्स आप लोगों के बीच में मुझे टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन वृषभ कन्या मकर राशि जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस मिथुन तुला कुंभ राशि की एनर्जी मिल रही है। नंबर टेन नंबर फोर की एनर्जी है। अगेन नंबर टेन एंड एट की एनर्जी आई है। तो ten and four ten and eight की एनर्जी चल रही है, जो बहुत ही रफ एंड टफ नंबर अगर मैं देखूँ तो नज़र आते हैं, ठीक है।
अब ये यहाँ पे चल क्या रहा है, ये पर्सन जो है व्यूअर्स कहीं ना कहीं एक सरेंडरिंग मोड में है, ठीक है। यहाँ पे चीज़ों को कहीं ना कहीं इवेलुएट करने की कोशिश करें या फिर सरेंडर करके चल रहे हैं, बिकॉज अगर आप देखेंगे ये व्यक्ति के ऊपर तीन तलवारें लटकी हुई हैं, यानी इन्होंने कोई एक्शन तो आपके लिए लिया था बट वो एक्शन सक्सेसफुल नहीं हो सका। स-, क्या एक्शन लिया था? एक्शन में नज़र आ रहा है व्यूअर्स आपके पर्सन यहाँ पे ये कहने की कोशिश करें, यार कैसे समझाऊं जैसे अपने घर वालों को, क्या करूं ऐसा जिससे वो सन कन्वेंस हो जाए, या फिर क्या करूं ऐसा जिससे ये कनेक्शन हील हो जाए। तो यहाँ पर आपके कनेक्शन में या तो फैमिली इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, फैमिली का इंटरफेरेंस नज़र आ रहा है, या फिर ये कहूँ कि, अ, ये व्यक्ति ने इस कनेक्शन को राइट ना बहुत प्रैक्टिकली डील कर रहे हैं, चीज़ों को बहुत बड़े लेवल पे लेके चल रहे हैं, छोटी-छोटी चीज़ों को राइट ना जो मिल रहा है उनको ना देख के बड़े लेवल पे चीज़ों को देखने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पे नज़र आ रहा है। हाँ ये ज़रूर है व्यूअर्स, आपके पर्सन, अ, जो भी चाहते हैं वो, वो उनकी लाइफ में अभी हो तो पा नहीं रहा है, लेकिन ऐसा नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं पास्ट में हुई कुछ बातें, पास्ट में हुए कुछ, इन्होंने या तो किसी से कुछ सुना है, ठीक है, किसी से कुछ सुना है कि आपके लिए में भी हो सकता है किसी से कुछ सुना हो उनको और इनके मन में वो बात बैठ गई है और एक बहुत ही नेगेटिविटी, नेगेटिव थॉट की तरह बैठी है, कुछ लोगों के लिए एनर्जी आई है। अब इनका व्यूअर्स इसी वजह से कहीं ना कहीं माइंड जो है बहुत डाइवर्ट हुआ है आपको लेके, आपके इस रिश्ते को लेके, और इसी वजह से व्यूअर्स ये व्यक्ति जो है वो चाह के भी कोई कदम अपने दिमाग से मतलब ले नहीं पा रहे हैं, क्योंकि इनके दिमाग से वो बात निकल ही नहीं पा रही है, ऐसा नज़र आ रहा है। फोर ऑफ पेंटिकल की यहाँ पे एनर्जी आई है, ठीक है, टॉरस और कैप्रिकॉन की एनर्जी है, नाइन ऑफ सोर्ड की एनर्जी है। तो जैसे मैंने बोला इनके दिमाग में व्यूअर्स आपको लेके कोई बात तो बैठ गई है, अब वो व्यूअर्स उस वजह से इनका जो कहते हैं ना, अगर आप जब तक आप एक बात को अपने दिमाग से निकालोगे नहीं, जब तक एक ही बात को पकड़ के बैठ जाओगे तब तक क्या कुछ कर सकोगे, ठीक है। कुछ अगर किसी को आपको कुछ समझाना है, ठीक है, अगर आपको मैं कहूँ कि यार ये बात ये है और आपने पहले से अपना परसेप्शन बना रखा, अपना माइंडसेट बना रखा, तो आपको समझाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, आप कन्विंस नहीं होंगे, ठीक है, क्योंकि आपने उस परसेप्शन को ही हकीकत मान लिया है। तो आपके पर्सन का भी वर्स यहाँ पे ऐसे नज़र आ रहा है कि इनका कोई परसेप्शन है, किसी बात को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है या उस चीज़ को इन्होंने कहीं ना कहीं अपने जीवन की रियलिटी समझ लिया है, या फिर किसी चीज़ ने, किसी बात ने इनके दिमाग में घर कर लिया और उस वजह से व्यूअर्स आपके जो पर्सन है वो आगे बढ़ ही नहीं पाए, कुछ सोच ही नहीं पाए, कुछ कर ही नहीं पाए, इनका विज़न ब्लॉक हो गया। और अभी व्यूअर्स इनके दिमाग में वही सारी बातें हैं जो चल रही हैं और ये अपने दिमाग से वो सारी बातें चाह के भी नहीं निकाल पा रहे हैं, ऐसा यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ तो व्यूअर्स यहाँ पर नेगेटिव थॉट आपके पर्सन के दिमाग में चल रहे हैं। कुछ लोग लिए एक और एनर्जी आ रही है, वो ये बताती है कि हाँ, कि आपके पर्सन ने अपना जो माइंडसेट बना के रखा था और जिस वजह से इन्होंने उन चीज़ों को लेके बैठ गए आपके पर्सन, कुछ ऐसा हुआ है व्यूअर जिससे यहाँ पर आपके पर्सन को रिग्रेट नज़र आ रहा है अपने परसेप्शन के ऊपर कि काश उन्होंने वो चीज़ वैसे ना मतलब कहीं सुनी बातों पे या तो विश्वास नहीं किया होता, या किसी बात को इतना ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंस ना दी होती तो शायद शायद आज वो इस इस एनर्जी में ना होते। ठीक है? तो ये एट ऑफ सोर्ड की एनर्जी यहाँ पे कहीं ना कहीं इंसान को हेल्पलेस दिखाती है, एक तरह से ऐसा फील कराती है जैसे लाइक अबंडेंट पर्सन, इसको इसकी अब ज़रूरत किसी को नहीं है और ये व्यक्ति हर जगह से जैसे अपनी उम्मीद खोता जा रहा है। तो कुछ ऐसा ही व्यूअर्स यहाँ पे आपके पर्सन के दिमाग में यहाँ पे थॉट चलते हुए नजर आ रहे हैं। काफ़ी टेंशन वाले थॉट है, कोई बहुत ही अच्छे थॉट नहीं आ रहे हैं यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो। ज़्यादातर जो एनर्जी आ रही है वो टेंशन को और रेस्टलेसनेस को, चिंताओं को, या फिर कहें बहुत ही नेगेटिविटी को, नाइटमेयर्स को, डरावने सपनों को, डरावनी लाइफ को यहाँ पे कुछ ऐसा रिप्रेजेंट कर रही है। ठीक है, और क्या है डिवाइन एंजल इस व्यक्ति के मन में मेरे व्यूअर्स को लेके? तो we have a strength card, और मैंने आपको बताया था आपके जो पर्सन है वो आपके लिए आ, मतलब ऐसे ही फील कर रहे हैं कि ये तो कहीं ना कहीं टूटते जा रहे हैं, ये तो इस टावर के बाद में जो ये टावर है जो इनकी लाइफ में इस समय चल रहा है, क्योंकि मैंने बताया था टावर तो ऑलरेडी आ ही चुका है, क्योंकि यहाँ पर आपके पर्सन उस टावर से ही ओवरकम करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे। इनका जो टावर से ओवरकम करने का तरीका है वो बिल्कुल डिफरेंट है। मतलब एक एक मेमोरी को दूसरी मेमोरी से रिप्लेस कर दो तो शायद आपके ऊपर वो चीज़ें इफेक्ट ना करें। ठीक है, तो इन्होंने करा क्या, इन्होंने टावर से डील करने के लिए इन्होंने यही किया कि आपकी मेमोरीज़ को किसी और की मेमोरी से रिप्लेस करने की कोशिश की, बट वो हो ना सका, क्योंकि यहाँ पे बस कहीं ना कहीं वो टावर अभी भी इनको ट्रिगर करा और ये पुरानी चीज़ों को अभी भी कहीं ना कहीं सोचते हुए नजर आ रहे हैं। आपके पर्सन व्यूअर्स यहाँ पर आपको ये कह रहे हैं कि यार इस टावर ने इनको तो बहुत तोड़ा लेकिन आपको बहुत स्ट्रांग बना दिया। कैसे आप इतने ज़्यादा मतलब स्ट्रांगनेस में कैसे आ गए, आपके अंदर इतनी विल पावर कहाँ से आ गई, आप इतने ज़्यादा कैसे कॉन्फिडेंट हो गए? तो यहाँ पर आपके पर्सन यहाँ पर आपका जो गजब का ट्रांसफॉर्मेशन है वो देख रहे हैं। अब यहाँ पे ये देख रहे हैं कि यार जो व्यक्ति हर चीज़ को लेके पहले इनसे पूछा करता था कि यार ये मुझे ये करना चाहिए नहीं करना चाहिए, आप सटाक से फटाफट डिसीजन लेते हो, अपनी लाइफ में आगे बढ़ते हो, अपने ऊपर आपका गजब का आत्मविश्वास आ गया है, आप कॉन्फिडेंस के साथ में चीज़ों को डील कर रहे हो, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। ये व्यक्ति आपको इस एनर्जी में देख रहे हैं और जब से व्यूअर्स आपके पर्सन आपको इस एनर्जी में देख रहे हैं तब से इनकी और एक हिम्मत जो है टूटी है। ये आपके सामने मतलब एक ऑफ़र, मतलब ऑफ़र कहूँ इसे या फिर क्या बोलूँ, लेकिन ऐसा नज़र आ रहा है कि ये आपके सामने आने की हिम्मत भी नहीं जुटा पा रहे हैं। इनको कुछ ऐसा फील हो रहा है जैसे ये आपके सामने बहुत छोटे पड़ गए हैं, इनका कद बड़ा छोटा पड़ गया है, ये कुछ ऐसा फील यहाँ पे कर रहे हैं। ठीक है, हम्म, दबा दबा सा महसूस करें व्यूअर्स आपके पर्सन आपके सामने। जैसे इंसान दब जाता है ना, कोई अपनी गलती हो इंसान दबता कब है? जब उसकी गलती होती है। बिना गलती के कोई नहीं दबता, ये दब रहे हैं। तो ये दबाव यहाँ पे व्यूअर्स आपकी पर्सनालिटी का है, कुछ इनकी गलतियों का है, ठीक है। पेज ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है, एरीज लियो सैजिटेरियस की एनर्जी है यहाँ पे, एंड द मून की एनर्जी है। अब यहाँ पे व्यूअर्स गलती भी नजर आ रही है, अगेन टावर का कार्ड आ चुका है। गलती जो मैंने बताया था ना कि ये किसी के साथ में इन्होंने डेट वगैरह की है या किसी के साथ में इन्होंने फ्लर्टेशियस एनर्जी लेके चले हैं, ठीक है, वो चीज़ें कहीं ना कहीं रिवील भी हो गई, आपके सामने भी आ गई। आपके रिश्ते को लेकर अगर इनको कोई डाउट था वो भी सामने आ गया, या आपके ऊपर अगर शक कर रहे थे तो वो भी सामने आ गया। तो कहीं ना कहीं व्यूअर्स आज आपके पर्सन मुझे एक तरह से बहुत ही नेगेटिव थॉट में कहूँगी <laughs> यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। नेगेटिव थॉट ये कि यार मैंने आपके बारे में ऐसा कैसे सोच लिया कि आप ऐसे हो सकते हो, या फिर आप इनको चीट कर सकते हो, आपके मन में कोई और हो सकता है। इनको डाउट था आपके ऊपर, इनको लग रहा था कि आप किसी तरफ तो झुके हुए हो, किसी व्यक्ति की तरफ झुके हुए हो। इनको उस चीज़ को लेके यहाँ पे शर्मिंदगी महसूस हो रही है, जिस वजह से आपके कनेक्शन में यहाँ पे टावर भी आता है। अच्छा, दूसरा व्यूअर्स जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो यहाँ पे ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं आज आपके पर्सन का कोई आ, कोई परसेप्शन यहाँ पे ब्रेक हो गया है। परसेप्शन मतलब कि जैसे कहते हैं ना, इंसान अपने ही दिमाग में कोई ताना बाना बुन लेता है और उसी हिसाब से एक्ट करता है, तो वो यहाँ पे परसेप्शन इनका ब्रेक होता हुआ नजर आ रहा है। और जब इनका ब्रेक हुआ है परसेप्शन, तब इनकी गर्दन जो है वो शर्म से झुकी हुई यहाँ पे नजर आ रही है मुझे काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, यस, क्योंकि इनका भी कोई सीक्रेट रिवील हुआ है, आपकी तरफ से भी कुछ चीज़ें रिवील हो गई हैं, बट गर्दन शर्म से झुकी हुई है। तो यार ये जो व्यक्ति ना शर्मिंदा है आज बहुत ज़्यादा, नाइट में सो नहीं पा रहा है, ऐसा नज़र आ रहा है कि आज इनके लिए पुरानी बातें बहुत ट्रिगर कर रही है इनको, बहुत ज़्यादा ट्रिगर कर रही है। अच्छा व्यूअर्स, यहाँ पे किसी को लेके यहाँ पे एक और मैसेज मिला, वो ये कि आज किसी का चेहरा भी सामने आया है, किसी का चेहरा, किसी की इंटेंशन यहाँ पे सामने आई है। मे बी ये उसको लेके भी बहुत ज़्यादा सैड फील कर रहे हैं। किसी को जैसे कहते हैं ना, अपना हद से ज़्यादा इतना ना मानो कि आप उस पर ब्लाइंड ट्रस्ट करने लगो। तो इन्होंने किसी के ऊपर ब्लाइंड ट्रस्ट किया है व्यूअर्स, और इनका जो था वो टूटा है भ्रम यहाँ पे, वो नज़र आ रहा है। उसको लेके भी आपके पर्सन यहाँ पे काफ़ी परेशान है यहाँ पे, क्योंकि उससे क्या हुआ है, इनकी इमेज ख़राब हो गई है। किसी और पे अगर इनके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो ये व्यक्ति इतना रेस्टलेस नहीं होते, इनकी लाइफ पे काफ़ी फ़र्क पड़ रहा है। Last two cards, Four of wands, eight of wands, again number four eight की एनर्जी आई है यहाँ पे। फोर एंड एट बहुत ज़्यादा आया है, ये नंबर भी नंबर एटीन है। तो आई थिंक सो Viewers, यहाँ पे मैं आपके लिए ये बोलूँगी कि हो सकता है आप अगेन डेविल की एनर्जी है, तो ये नंबर या तो आपको बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे होंगे, जैसे लाइक फोर फोर नंबर या एट एट नंबर, ठीक है, zero eight zero eight something like ऐसा कुछ हो सकता है, डबल फोर डबल फोर ये नंबर आपको नज़र आ रहे होंगे। तो यहाँ पे Viewers मैं ये कह सकती हूँ कि जो लास्ट टू मैसेज है वो ये दिखाते हैं कि अब आपके पर्सन इस कनेक्शन में देखो इनका जो माइंड है वो डाइवर्ट तो हुआ है, लेकिन अभी कहीं ना कहीं जैसे मैंने लास्ट में भी आपको बोली थी एक बात कि आपको आपके पर्सन मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो मैनिफेस्टेशन में Viewers वो कहीं ना कहीं आपकी तरफ आना चाहते हैं, या फिर ये कहूँ कि वो इस कनेक्शन में कुछ चेंजेस लेके आना चाहते हैं ऐसे जिससे आप दोनों का जो रिश्ता है वो फिर से स्ट्रांग हो, या फिर आप दोनों के बीच में जो दूरियां हैं वो कम हो, ठीक है। अगर लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन की अगर मैं बात करूँ Viewers, तो ये व्यक्ति अगर आपसे दूर गए हैं खुद, तो ये आपके पास आने के बारे में यहाँ पे सोच रहे हैं। यहाँ पे कुछ ट्रैवलिंग, कुछ अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट, कुछ अनएक्सपेक्टेड एक्शन जो चेंजेस को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन चेंजेस यहाँ पे काफ़ी फ्रूटफुल है वो यहाँ पे नजर आते हैं। तो उनके दिमाग में कुछ ऐसे ही चल रहा है, कुछ ऐसी तब्दीली लाने की बात आपके पर्सन कर रहे हैं जिससे इनकी करंट सिनेरियो जो इनकी लाइफ में चल रहा है वो चेंज हो और इनका जो आपके साथ में जो रिश्ता है वो इनकी तरफ से आपको मिले, ठीक है, ऐसा नज़र आ रहा है। लेकिन हाँ, मैं ये कहूँगी ये चीज़ें करना तो आपके पर्सन ज़रूर चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं ये एक शर्मिंदगी वाली एनर्जी भी यहाँ पर आई है। मे बी हो सकता है इस वजह से कुछ आपको डिले भी यहाँ पे देखने को मिले, और ये डिले Viewers आपको आई थिंक तो काफ़ी समय से देखने को मिल भी रहे हैं आपके लिए। और देख लेते हैं और क्या मैसेजेस हैं यहाँ पर आपके पर्सन की तरफ से। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं और क्या मैसेजेस हैं मेरे Viewers की तरफ, इनके पर्सन की तरफ से। आपके पर्सन का इमेच्योरनेस, उनकी इमेच्योरिटी यहाँ पे कहीं ना कहीं इस कनेक्शन को बहुत ट्रिगर करी है, जो आपके पर्सन यहाँ पे एक्सेप्ट भी कर रहे हैं कि आपके पर्सन इमेच्योर थे, सेल्फिश थे, अपने बारे में ज़्यादा सोच रहे थे, इस कनेक्शन को लेके नहीं सोच रहे थे। आपके पर्सन अभी भी आपके साथ में इंटीमेट होने के बारे में, आपके कनेक्शन के बारे में सोच रहे हैं। आपके पर्सन आपके फिर से प्यार में है, यानी उनको प्यार हो फिर से आपसे हो गया है जो पहले नहीं था या फिर पहले कम हो गया था। आपके पर्सन को आपकी प्रेजेंस हर जगह महसूस होती है, वो आपको हर जगह फील करते हैं। आपके पर्सन भी बस अगर आपसे मूव ऑन करके गए हैं, ठीक है, अगर उन्होंने मूव ऑन किया है तो किसी अनदर पर्सन की वजह से ही किया है, ये तो यहाँ पे नज़र भी आया था, क्योंकि आपके पर्सन Viewers आपको लेके फ्लर्टेशियस एनर्जी में थे शुरू में, वो सीरियस नहीं थे।
लेकिन राइट नाउ वो सीरियस नज़र आ रहे हैं। आपके पर्सन आपको हर जगह देख रहे हैं, तो आपके प्रेजेंस भी और आप भी। आपके पर्सन के पास में आपकी अभी भी पिक्चर्स है जिनको वो देखते हैं, जिनसे वो बातें करते हैं, जिनसे वो कनेक्ट होते हैं और अपने अधूरेपन को भरते हैं, वो यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो यस, आप उनके अधूरेपन को फिलअप करते हो, उसको कम करते हो, इनको कंप्लीट फील कराते हो। आपके पर्सन आपको यहाँ पे ऐसे ही बोलना चाहते हैं। तो ये है Viewers आपके पर्सन के राइट नाउ की एनर्जीज, उनके थॉट, उनकी फीलिंग। रीडिंग अगर आपसे रेजोनेट हुई हो तो क्लेम करें, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस के लिए। पर्सनल लिंक के लिए Viewers आप वीडियो में दिए हुए नंबर पर अप्रोच कर सकते हैं। तो ये थी रीडिंग आपके लिए। Bye bye, take care.